वैसे तो इस दुनिया में हजारों ऐसे तरीके हैं जिससे आप अपना करियर बना सकते हैं, लेकिन digital marketing ही एक ऐसा तरीका या ऐसा करियर बनके क्यों आया है जो कि मैं चाहता हूं कि ऑलमोस्ट हर कोई करे। तो गाइज आज सबसे पहले मैं आपको बता दूं video का टॉपिक क्या है। video का टॉपिक ये है how to become a successful digital marketer in seven steps. मैं एक ऐसा रोड मैप दूंगा आज आपको सात स्टेप के अंदर। यस, आपको सिर्फ सात स्टेप निभाने हैं और आप, मैं गारंटी दे रहा हूं, गारंटी ऑन रिकॉर्ड कि आप एक सक्सेसफुल digital marketer बन जाओगे। क्योंकि क्या होता है, बहुत सारे सवाल होते हैं, सर मुझे digital marketing करना है, मुझे अच्छा digital marketer बनना है, तो वो तरीके क्या है जिससे मैं digital marketer बन पाऊं। तो उन सवालों को इकट्ठा करते हुए जब मुझे बहुत सारे ऐसे सवाल मिल गए तो मुझे लगा इस पर डिटेल video इसलिए बनानी जरूरी है क्योंकि हो सकता है लोगों को प्रॉपर जानकारी नहीं है कि एक्चुअली में digital marketer बनने के लिए क्या-क्या चाहिए होता है और क्या-क्या करना होता है। तो बस आप समझ लो ये video उसी पे आज आधारित है। अगर आप पे पेशेंस है सुनने का तो गाइस सुन के जाना, क्योंकि आज का ये video आपको वो हर चीज की क्लैरिटी दे देगा जो कि आपको digital marketer बना ही देगा, बना सकता है नहीं, बना ही देगा। तो चलो video को स्टार्ट करते हैं। मैं कहां पर था? मैं था कि इस दुनिया में बहुत सारे हजारों ऐसे करियर हैं जो कि आप चुन सकते हो, लेकिन मैं क्यों चाहता हूं कि आप digital marketer चुनो? इसलिए नहीं कि मैं digital marketer हूं तो मैं सबको digital marketer banana चाहता हूं, बिल्कुल भी नहीं गाइस। रीजन है इसके पीछे, आपको मैं बता दूं एक रीजन। अगर मैं बात करूं, लेट्स टॉक अबाउट, लोग आईआईटी के लिए एंट्रेंस एग्जाम देते हैं, आपको पता है ना, एंट्रेंस एग्जाम पे कम से कम नहीं तो पांच लाख लोग बैठते हैं। सिलेक्शन कितने लोगों का होता है? ग्यारह सौ लोगों का। तो बाकी लोगों का क्या होता है गाइस? गए काम से, एक बार और अटेम्प्ट देंगे, फिर से अटेम्प्ट देंगे, और एक बार उनका अटेम्प्ट खत्म हो जाएगा, फिर कहानी खत्म, फिर उनको वापस अपनी लाइफ में कुछ नया करना पड़ेगा। Is that right? Same happens with UPSC. ये सेम होता है यूपीएससी के साथ, सेम होता है नीट के साथ, हर किसी के साथ सेम होता है ना ये चीज। तो अब यहीं से वो कहानी है जो कि मैं आपको समझाना चाहता हूं। देखो, एक बंदा जो आईआईटी क्लियर करना चाहता है लेकिन नहीं हुआ, उसको अपना लाइन चेंज करना पड़ेगा। एक यूपीएससी का बंदा जो यूपीएससी क्लियर करना चाहता है लेकिन नहीं क्लियर हुआ तो उसको अपना लाइन चेंज करना पड़ेगा। लेकिन एक digital marketer अगर digital marketing करना चाहता है तो उसको किसी कंपटीशन का हिस्सा बनना ही नहीं पड़ेगा, ना ही कोई वो एंट्रेंस एग्जाम देगा और ना ही कहीं किसी को साबित करना है देखो मेरे पास इस चीज की डिग्री है तभी मैं digital marketer हूं। एक digital marketer अपने स्किल से digital marketing करता है। That is the number one case कि आपको digital marketer बनना चाहिए। ये तो सिर्फ फर्स्ट है। सेकंड वाला सुन लो गाइस। सेकंड रीजन ये है digital marketer बनने का कि आज की डेट में आप कोई भी दुनिया का बिजनेस उठा लो, उस बिजनेस में हो सकता है आपको डिजाइनिंग की जरूरत ना हो, मतलब वहां पर फैशन डिजाइनर की जरूरत ना है, वहां पर फॉर एग्जांपल कोरियोग्राफर की जरूरत ना हो, फॉर एग्जांपल वहां पर ऐसे ऐसी चीजों की जरूरत ना हो जो कि वहां पर चाहिए नहीं। लेकिन इस दुनिया में कोई एक ऐसा बिजनेस बता दो जहां पर मार्केटिंग की जरूरत नहीं है। आप ये मुझे बता दो, ऐसा कोई भी बिजनेस हो सकता है जिसको अपना सामान नहीं बेचना, जिसको बिजनेस करना ही नहीं है, जिसको मार्केटिंग करना ही नहीं है, जिसको कुछ नहीं बेचना, ऐसा हो सकता है गाइस? नहीं हो सकता। तो यानी इस दुनिया में 99.9%, अभी 0.1% में मान लेता हूं कि मुझे नॉलेज नहीं है, वो 0.1% तक ही सीमित होगा, ये गारंटी है। तो 99.9% 99% कंपनीज को, बिजनेसेस को मार्केटिंग की जरूरत है। और जैसा कि हमें पता है कि इतने बड़े लेवल पे अगर मार्केटिंग की जरूरत है तो चाहे वो अब पाँच लाख लोग डिजिटल मार्केटर बने या पचास लाख लोग डिजिटल मार्केटर बने, गाइस सबके लिए अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि अगर मैं आज की डेट में बताऊँ तो हर चीज गाइस डिजिटल हो गया है और सबसे पहले मार्केटिंग तो सबसे पहले डिजिटल हुआ है। समझ रहे हो बात को? तो अब आपके पास digital marketing करने के दो सबसे बड़े रीजन है। नंबर वन रीजन कि आप अपने खुद के बॉस हो, आपको किसी को सर्टिफिकेट दिखाने की जरूरत नहीं है, कहीं एडमिशन लेने की जरूरत नहीं है। That is the number one case. Number two case, that ample opportunity. Ample मतलब मैं यहाँ पर अगर अनलिमिटेड भी कर दूँ तो कोई बड़ी बात नहीं है। अब मैंने आपको रीजन ये दे दिया कि आपको digital marketing क्यों करनी चाहिए। अब मैं स्टार्ट करूँगा कि आपको digital marketing करनी कैसे है। सात स्टेप्स में मैं आपको डिजिटल मार्केटर बना दूँगा और ये इस दुनिया के हर सक्सेसफुल डिजिटल मार्केटर की कहानी है। इस तरीके से स्टार्ट हुआ है। इक्का दुक्का अगर होंगे ऐसे नहीं चलते हैं, बट अगर आपने इस पाथ को फॉलो कर लिया, मैं आपको बोल रहा हूँ आप डिजिटल मार्केटर बनोगे। अच्छा, एक और चीज देखो, digital marketing क्या है? ये इंटरनेट से किया हुआ मार्केटिंग है, मतलब आप इंटरनेट पे पूरी तरीके से डिपेंड होकर मार्केटिंग करते हो और इंटरनेट पे ना सारी चीजें बहुत आसान होती है। आसान मतलब कि आप उसको निभा सकते हो सिर्फ एक लैपटॉप में बैठ के, इसलिए आसान कह रहा हूं, मतलब उसमें भी मेहनत चाहिए होती है। अब इसके लिए आपको घर से बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, आप एक कमरे में लैपटॉप में बैठ के ये सारा काम कर सकते हो। इंटरनेट पे जहां की चीजें आसान है ना, यहाँ पर बहुत अपडेट्स फ्रीक्वेंटली आते रहते हैं, तो आपको digital marketing के अपडेट और ट्रेंड्स को हमेशा फॉलो करना है, आपको पीछे नहीं रहना है। ये भी एक सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि डिजिटल मार्केटर्स जो होते हैं ना, इनके पास हमेशा कुछ ना कुछ काम रहता ही है, क्योंकि इतने अपडेट्स आते हैं, इतने ट्रेंड्स जो है चेंज होते हैं कि डिजिटल मार्केटर्स की वैल्यू हमेशा बनी रहती है, क्योंकि वही है जो इस नॉलेज को हमेशा अप टू डेट रखते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा पॉइंट है जिसके लिए आपको हमेशा काम मिल सकता है। एग्जाम्पल, इतने सारे अपडेट्स के बाद एक अचानक से एक नया अपडेट आ गया एआई। मार्केट में एआई छाया हुआ है। अब अगेन एआई मार्केट में नए लोगों को पता होगा क्या, जो कि सिर्फ अपना बिजनेस कर रहे थे, अब वो एआई में थोड़ी ना घुसेंगे। वो क्या करेंगे, वो डिजिटल मार्केटर्स को पकड़ेंगे कि भैया ये क्या नई चीज आई है, जल्दी से मेरे बिजनेस में इंप्लीमेंट करो इसको, मुझे अपने बिजनेस को कॉम्पिटिटिव बनाना है, मतलब ऐसा नहीं है कि मैं पीछे रह जाऊँ। तो वो डिपेंड पे रहेंगे डिजिटल मार्केटर्स पे। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ digital marketing का जॉब ऐसा है ना, ना आपको किसी को सर्टिफिकेट दिखाना है और ना आपको कोई एंट्रेंस में मारामारी करके घुसना है। छोड़ो, अपने बॉस खुद के बनो और आप जहाँ पर खड़े होंगे ना, बिजनेस वहाँ आएगा। आप जहाँ पर खड़े होंगे एंट्रेंस वहाँ से शुरू है, मतलब ये समझ लो। इसका मतलब गाइस हम लोग क्या है, वो आईआईटी यूपीएससी इनको पीछे छोड़ के बहुत आगे निकल चुके हैं। हम आगे की दुनिया देख रहे हैं, वो आज भी एंट्रेंस के लिए पड़े हुए हैं। लेकिन हाँ ये है कि जिन बच्चों का सिलेक्शन हो जाएगा वो कहीं ना कहीं आगे चले जाएँगे हमसे, ये मैं मान लेता हूँ। लेकिन तब तक तो आप इतना कर चुके होंगे ना कि आपको वो कॉम्पिटिशन फील नहीं होगा कि वो आपसे आगे चला गया। क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मेरे दोस्त भी आईआईटी यूपीएससी जो है वो क्रैक करके बैठे हैं, बट उस टाइम पे मैंने उसको छोड़ दिया था, मैंने इसको अपना लिया था। तो आज तक इतना हो गया कि मैं उनको अपना you know वो भी मुझे अपना बराबर ही मानते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसलिए मैं आपको सही राह दे रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी है। तो चलो जल्दी से अपना नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट करते हैं कि कैसे हमें डिजिटल मार्केटर बनना है इन जस्ट सेवन स्टेप्स। गाइस सबसे पहले स्टेप वन मैं यहां पर बताना चाहूँगा कि आपको सच में सीखने के लिए यूट्यूब में जाना चाहिए। सबसे पहला स्टेप होना चाहिए यूट्यूब। यहाँ से आप ना इंटरेस्ट जनरेट करो। मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ से आप सीख लो, नहीं नहीं, सीखने की बात तो छोड़ो, सबसे पहले इंटरेस्ट जनरेट करो। आप यूट्यूब में जाओ और digital marketing के जितने भी मॉड्यूल्स हैं, बहुत सारे मॉड्यूल्स हो सकते हैं, चाहे वो एसईओ हो, चाहे वो एसएमओ हो, चाहे वो ईमेल मार्केटिंग हो, चाहे वो एएसओ हो, ऐप स्टोर ऑप्टिमाइजेशन हो, बहुत सारे हो सकते हैं। मैं सबका नाम लिखने नहीं जा रहा यहाँ पर। आप यहाँ पर जाओ और इनके वीडियो देखना स्टार्ट करो और सबसे पहले तो ये एनालाइज करो कि क्या आपको इंटरेस्ट आ रहा है। अगर आप सोच रहे हो कि आपको इंटरेस्ट आ रहा है, अगर आपको लग रहा है यार मजा आ रहा है वीडियोस को देखने में, बस इसको करने की चुल हो रही है, तो गाइस समझ लो कि आपने अपना स्टेप वन कंप्लीट कर लिया कि आप digital marketing कर सकते हो। क्योंकि यूट्यूब में जो वीडियोस है ना, उसमें आपको ये तो समझ आ जाएगा कि digital marketing का स्कोप आपके लिए है या नहीं है। मैं ये नहीं कहूंगा कि आप यूट्यूब से सीख जाओगे, नहीं, ऐसा नहीं होता गाइस। यूट्यूब से सीखना पॉसिबल नहीं है। अगेन मैं बार बार कह रहा हूं, यहां से लर्निंग नहीं पॉसिबल है। वो एडवांस लर्निंग जो होती है, एडवांस मतलब जिसमें आप कर ही लोगे चीजों को, नहीं क्यों? क्योंकि यहां पर चीज है ना बहुत ही स्कैटर्ड रहती है। स्कैटर्ड का मतलब क्या होता है कि बिखरी हुई। यहां पर आपको यह समझ नहीं आएगा कि सीख रहा हूं या नहीं सीख रहा हूं या खाली देखे जा रहा हूं, आपको यह समझ नहीं आएगा, आप कंफ्यूज रहोगे। तो इसलिए स्टार्ट जो स्टेप वन है, ये मैं हमेशा कहूंगा कि आप यूट्यूब से करोगे, that is the number one case. इसके लिए मैं कहना चाहूंगा आप अपने फेवरेट यूट्यूबर्स को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर उसमें से मैं हूं तो मुझे भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं digital marketing के कंटिन्यूअस नॉलेज जो है इस चैनल पे देता रहता हूं। बाकी मैं आपको और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स को जरूर सब्सक्राइब करने के लिए बोलूंगा, जो कि जरूरी है, क्योंकि किसी एक के नॉलेज पे डिपेंड नहीं रहो। आप क्या करो, डिफरेंट डिफरेंट यूट्यूब क्रिएटर्स को ना सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हर किसी का अपना एक नॉलेज होता है। नॉलेज तो नॉलेज, हर किसी को अपना एक डिलीवरी का भी उसका एक अलग ही तरीका होता है। तो आपको हमेशा सब्सक्राइब करके रखना चाहिए ताकि उसका कोई भी कंटेंट आपका कभी भी मिस ना हो। क्या पता कोई इंपॉर्टेंट कंटेंट था, जस्ट बिकॉज कि आपने सब्सक्राइब नहीं किया था, आपके फीड पे आता था, आप खुश थे और वो एक दिन मिस हो गया और उसका बहुत इंपॉर्टेंट कोई टॉपिक था जो कि आपको सच में एक अच्छी नॉलेज दे सकता था, वो मिस हो जाता है। इसीलिए आपको सब्सक्राइब करके रखना है। देखो, अगर आपको इंग्लिश आती है ना, तो मैं चाहूंगा कि आप फॉरेन कुछ इंटरनेशनल डिजिटल मार्केटर्स को जरूर सब्सक्राइब करके रखें, जैसे कि ब्रायन डीन बहुत अच्छा एसईओ पे वो वीडियो बनाते हैं, नील पटेल बहुत अच्छा वीडियो बना देते हैं, लेकिन उनका बहुत ही रोबोटिक रहता है, I know that, but उनको नॉलेज काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। आप इस तरीके के कुछ बहुत बढ़िया बढ़िया डिजिटल मार्केटर्स को, खासकर इंटरनेशनल यूट्यूबर्स को कर सकते हैं सब्सक्राइब, वरना आप इंडिया में आज के डेट में बहुत सारे डिजिटल मार्केटिंग क्रिएटर्स आ गए हैं, उनको कर सकते हो सब्सक्राइब। चलो अब चलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पे, जो कि हमारा स्टेप टू। स्टेप टू में आती है गाइस वैल्यू इन्वेस्टिंग। अब ये वैल्यू इन्वेस्टिंग क्या होता है कि यहां पर अब आपका थोड़ा सा जेब होता है ढीला, मतलब यहां पर आपको करना पड़ेगा थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट। किस चीज में इन्वेस्टमेंट, मैं जल्दी समझा दूं गाइस। इन्वेस्टमेंट इज अबाउट कि अब आपको तीन चीज यहां पर चाहिए होती है एज पर माय एक्सपीरियंस। बाकी लोग क्या बोलेंगे या नहीं बोलेंगे मुझे नहीं पता। नंबर वन, सबसे पहले आपको एक डोमेन ले लेना चाहिए, नो मैटर उसका क्या नाम है, आपका खुद का नाम ले लो या एक्स वाई जी ले लो, कुछ भी ले लो, खाली आपको यहां पर प्रैक्टिस करनी है। एक होस्टिंग चाहिए होगी और एक कोर्स चाहिए होगा digital marketing का। अब आप कहोगे कि digital marketing का कोर्स क्यों, हम यूट्यूब से सीख तो रहे हैं। नहीं दोस्त, यहां पर सबसे पहले आपको डोमेन होस्टिंग इसलिए बोल रहा हूं ताकि आप इन दोनों से कर पाओगे प्रैक्टिस, क्योंकि प्रैक्टिस जब तक नहीं करोगे गाइस, हमारी digital marketing में आपके लिए कोई जगह नहीं है। It's all about a practice game. जब आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट करते हो तब ही आप digital marketing को अच्छे तरीके से कर सकते हो, वरना आप नहीं कर रहे हो digital marketing.
और सेकंड, मैंने कोर्स क्यों बोला है कि अब आपने यूट्यूब में ना अपना उतना नॉलेज तो गेन कर लिया है कि अब मैं इसको सीखना चाहूँगा। आपने वहाँ से नॉलेज गेन किया है, इंटरेस्ट गेन किया है, लेकिन आपने सीखा नहीं है, लर्निंग बाकी है। लर्निंग के लिए आप जितना मर्जी घर में पढ़ा लो, बच्चों को स्कूल क्यों भेजा जाता है? क्योंकि वहाँ पर एक स्ट्रक्चर्ड लर्निंग होती है। क्या होती है गाइस? स्ट्रक्चर्ड, कि यहाँ पर एक कॉन्क्रीट तरीके से आप लोगों को पढ़ाया जाता है या सिखाया जाता है कि digital marketing में ये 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 इस सीढ़ी से सिखाई जाती है, तो उसे कहते हैं स्ट्रक्चर्ड लर्निंग, जो कि courses में मिलते हैं। अब ये courses कहां से लेने हैं मैं आपको छोड़ देता हूं, वो मैं कोशिश करूंगा कि आप उडेमी में जाओ। क्यों उडेमी में जाओ? क्योंकि यहां पर आपको ये उडेमी एक मार्केट प्लेस है जहां पर बहुत सारे डिजिटल मार्केटर्स के courses हैं। अगर आप किसी का एड देके खरीद रहे हो तो I don't think so कि आप मतलब उसमें क्या फायदा उठा सकते हो, बट उडेमी में क्या होगा, ये मार्केट प्लेस है, बहुत सारे लोग अपना digital marketing course बना के यहाँ पर लिस्ट करते हैं। आप देखो बच्चों के रिव्यूज क्या है, आप देखो कितने लोगों ने उसको खरीदा है, वहां से आपको आइडिया मिल जाएगा कि यार बहुत बढ़िया कोर्स है, इसका मतलब इतने लोगों ने खरीद भी लिया है और मैक्सिमम लोगों ने इसको इतनी स्टार रेटिंग दी है। वहां पर आपको चॉइसेस मिल जाते हैं, इसलिए आप उडेमी का सहारा ले सकते हो। बाकी आपका कोई भी फेवरेट क्रिएटर है जो कि आप जानते हो पर्सनली अपना कोर्स बनाते हैं, आप उनका बिल्कुल ले सकते हो। बाकी डोमेन एंड होस्टिंग तो आप कहीं से भी ले सकते हो, पूरा ओपन मार्केट खुला पड़ा है, बहुत सारी कंपनीज है। बट अगर मैं बोलूं तो मैं रिकमेंड करना चाहूंगा होस्टिंगर, जो कि मेरा एफिलिएट पार्टनर है। अगर आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आपको फ्लैट टेन परसेंट discount मिल जाएगा। मैंने कोड भी दे दिया है, थोड़ा सा एफिलिएट कमीशन मैं अर्न कर लूंगा। इस टाइप के वीडियोस बनाने के लिए खर्चे तो होते हैं, बाकी आपकी मर्जी है, आप जहां से चाहो उतना ले सकते हो। बाकी अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से लोगे तो मैं आपको फ्री थीम और फ्री प्लगइन देने जा रहा हूं। ये हो गया स्टेप टू। अब यहां से जैसे आपने इस स्ट्रक्चर्ड लर्निंग को शुरू कर दिया और इसमें प्रैक्टिस करना, मतलब यहां से सीखो, यहां से प्रैक्टिस करो, सीखो प्रैक्टिस करो। जैसे आपने ये कर लिया, अब आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपको digital marketing की चीज है ना आनी लग गई है, मतलब आपने करना भी शुरू कर दिया है, अब तो आपसे हो भी रहा है, समझ रहे हो, क्योंकि यहां पर सीखना और प्रैक्टिस दोनों एक साथ चल रहा है। अब आ जाएंगे सीधा हम स्टेप थ्री में। यस, स्टेप थ्री वो थ्री है गाइस, जहां पर अब आपको स्पेसिफिकेशन पे फोकस करना है। स्पेसिफिकेशन मतलब कि अब आपको यह ढूंढना है कि digital marketing के अंदर का वो कौन सा मॉड्यूल है जो कि आपको काफी फैसिनेटेट करता है, मतलब आपको बहुत अच्छा लगता है। क्योंकि अब अगर मैं बात करूं कि digital marketing के बहुत सारे मॉड्यूल्स हैं ना, एसईओ से लेके एसएमओ, ईमेल मार्केटिंग, फिर आपका एसईएम हो गया, सर्च इंजन मार्केटिंग, इसमें पीपीसी आ जाता है, देन आपका एएसओ आ जाता है, ऐप स्टोर ऑप्टिमाइजेशन, ऐसे बहुत सारे हैं, मैं नाम लेते लेते थक जाऊंगा, ऐसे बहुत सारे हैं। So what you need to do, आपको बस फोकस करना है कि इसमें से आपको किसमें एक्सपर्ट बनना है, क्योंकि गाइस खिचड़ी मत पकाना, बी एन एक्सपर्ट। आप एक्सपर्ट बनने की राह पे चलना, अगर खिचड़ी पकाओगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अगर आप इसमें से कोई भी एक में एक्सपर्ट हो गए ना, जैसे मान लेते हैं इस पे एक्सपर्ट हो गए, आप बोलोगे सर फिर मेरा करियर क्या होगा, मैं बताऊं क्या होगा। अगर आप इसमें एक्सपर्ट हो गए, नॉलेज तो आपको इन सबकी है ना, तो आप फिर भी डिजिटल मार्केटिंग मैनेजर बन जाओगे। लेकिन जहां एक्सपर्ट हो गए ना, वहां आप लाइफ टाइम अर्न कर पाओगे। लाइफ टाइम किससे अर्न कर पाओगे?
आप लाइफ टाइम आप एसएमई बन के अर्न कर पाओगे, सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट, जिसमें आप अपने यूट्यूब चैनल्स को ओपन कर सकते हो, अपने खुद के courses बेच सकते हो। फ्यूचर में, फ्यूचर में बात कर रहा हूं मैं अभी, इसलिए मैं कह रहा हूं आप एक सब्जेक्ट में एक्सपर्ट हो जाना, इसका बहुत बड़ा फायदा होता है दोस्त। अब इसके लिए आप आपको क्या करना है, एक और इन्वेस्टिंग होगी यहां पर, एक और इन्वेस्टिंग पता क्या होगी अब अब आप जिस चीज में स्पेसिफिकेशन करना चाहते हो उसका एक डेडिकेटेड और एडवांस कोर्स ले लो, डेडिकेटेड कोर्स जो कि एडवांस लेवल पे आपको वो चीज सिखाएगा। अब आपको बेसिक नॉलेज तो है, फॉर एग्जांपल मैं एसईओ का मान लेता हूं, बेसिक नॉलेज तो है क्योंकि बेसिक नॉलेज के लिए आपने पहले यूट्यूब से स्टार्ट किया था, फिर ओवरऑल digital marketing के अंदर आपको वो मॉड्यूल मिल गया था। अब आपने ये जान लिया कि एसईओ में सबसे ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा है, तो अब आप एसईओ का एक एडवांस कोर्स, चाहे वो किसी पर्सनल क्रिएटर को, जैसे फॉर एग्जांपल मेरा या मेरे जैसे और भी किसी का, आपको उनकी पढ़ाई अच्छी लगती है और उनका नॉलेज अच्छा लगता है, उनसे ले लो, या फिर उडेमी में जाओ और वहां से आप एडवांस स्पेसिफिक कोर्स ले लो, search engine optimization, social media optimization, email marketing, app store optimization, जो भी आपको चाहिए। अब स्पेसिफिकेशन यहां से आपकी जर्नी स्टार्ट हो जाएगी स्पेसिफिकेशन की, कि अब आप स्पेशलाइज बन रहे हो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, एक पर्टिकुलर मॉड्यूल में, जिसके अंदर आपकी वैल्यू ये होने वाली है कि अब आपके रिज्यूमे के अंदर आप एक सर्च इंजन ऑप्टिमाइज एक्सपर्ट बनने वाले हो, आप सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजर एक्सपर्ट बनने वाले हो, आप ईमेल मार्केटिंग एक्सपर्ट बनने वाले हो, आपके रिज्यूमे के अंदर ये आने जा रहा है। जैसे ही आपने स्टेप थ्री कंप्लीट कर लिया, द स्टेप फोर, स्टेप फोर पे दोस्त अब आपको अपने उस स्पेसिफिकेशन के साथ जाना है इंटर्नशिप में। Internship is like half job. मैं आपको इंटर्नशिप करने के लिए बोलूंगा, नो मैटर गाइस आपको इंटर्नशिप पे कितना मिल रहा है, आठ हजार मिल रहा है, आपको दस हजार मिल रहा है, बारह हजार मिल रहा है, कितना मिल रहा है डजंट मैटर, आपको इंटर्नशिप करना है। लेकिन यहां पर सबसे बड़ा कैच जो मैं आपको देने जा रहा हूं वो ये है कि इंटर्नशिप आप एक अच्छे फर्म में करना, इन अ गुड फर्म, कोई भी उठाई गिरे फर्म में मत करना गाइस। ऐसी जगह इंटर्नशिप मत कर लेना जो कि लोग आपको सस्ते रिसोर्स के चक्कर में हायर कर रहे हैं कि आपको digital marketing आता होगा और पूरी तरीके से आप पे डिपेंड हो गए, जीरो हो गया आपका काम, आपका इंटर्नशिप करना जीरो हो गया। रीजन बीइंग क्योंकि वहां पर वो आप पे डिपेंड रहेंगे और गुड फर्म जो होगा ना वहां पर नंबर ऑफ रिसोर्सेज, बहुत सारे लोग रहेंगे और उनके बीच आप रहोगे और इन सबसे आपसे कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। एक सुपरवाइजर होगा जिसको नॉलेज है, जो आपको हमेशा बोलता रहेगा इसको ऐसे करो। सबसे बड़ी बात, आपकी गलतियां पकड़ेगा, क्योंकि गलतियां ही तो एक ऐसी चीज है जहां से हमें सबसे ज्यादा लर्निंग मिलती है। यार ये चीज ऐसे नहीं होनी चाहिए थी, अरे मुझे तो पता नहीं था, अच्छा हुआ इसने बता दिया, क्योंकि मैं तो पकड़ ही नहीं पाता कभी। तो गलतियां इज समथिंग जिससे सबसे ज्यादा एक्यूरेट नॉलेज या लर्निंग मिलती है। तो इसीलिए हमेशा एक अच्छे फर्म में जाना जहां पर नंबर ऑफ रिसोर्सेज, मतलब ह्यूमन रिसोर्सेज ज्यादा हो। और एक और फायदा आपका ये होगा कि आपका पोर्टफोलियो बिल्ड होगा, मतलब आपके रिज्यूमे में ये है कि आप इस फर्म के साथ इंटर्नशिप कर चुके हो और हर छोटी बड़ी कंपनी को पता होगा कि अगर इस कंपनी के साथ इंटर्नशिप किया है तो इसका मतलब बंदा नॉलेजेबल है। तो यही है कि इंटर्नशिप का फायदा, यहां पर आपको एक्सपोजर मिलेगा कि आपने जो स्पेसिफिकेशन की थी उसके ऊपर आपको अच्छे खासे वर्क मिलेंगे, आपको अच्छा खासा प्रैक्टिस करने का एक मास स्केल मिलेगा, तो वहां से आपको चीजें और निकल जाएगी। बस ये वो मोमेंट होगा इंटर्नशिप में, अगर आपने अच्छी कंपनी में की तो, कि आपने मोहर लगा दी, मतलब स्टैंप लगा दिया कि now you have become a digital marketer. क्यों? क्योंकि अब आपके पास इंटरेस्ट है, आपके पास नॉलेज है, आपके पास प्रैक्टिस है और एक बड़े फर्म का इंटर्नशिप का आपके पास स्टैंप है, तो आप digital marketer कहला दो अपने आप को। यहां तक आपका digital marketer बनने का जो वो सपना था वो कंप्लीट हो जाता है। अब बात करेंगे कि सक्सेसफुल digital marketer कैसे बनना। मतलब अभी हम स्टेप फोर पे है, मैंने कहा था स्टेप सेवन, मतलब तीन स्टेप और बाकी है जहां पर मैं ये बताऊंगा कि अब यहां तक तो digital marketer बन गए, अब सक्सेसफुल digital marketer कैसे बनना है उसकी बात कर लेते हैं। अब वो हमारा step five, step six, step seven है। स्टेप फाइव गाइस, अब आपको after doing three months of internship, जिसके अंदर ये ध्यान रखना उस इंटर्नशिप ने आपने सीखने की बड़ी कोशिश की है, क्योंकि अब आपको जो स्टेप फाइव में आना है यहां पर आपको एक जॉब की तलाश करनी है। अब आप जॉब ना जो करने जाओगे यहां पर आपको फुल फ्लेजेड सैलरी मिलने वाली, वहां तक आपको सिर्फ स्टाइपेंड मिलने वाला था, यहां पर सैलरी मिलने वाली है। यहां पर आप नेगोशिएट करोगे कि मेरी सैलरी कितनी होनी चाहिए, बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, डिपेंडिंग अपॉन कि आप किस लोकेलिटी में हो, क्योंकि हर लोकेलिटी का अपना एक कॉस्ट ऑफ लिविंग होता है, उस अकॉर्डिंग ही नेगोशिएट किया जाता है। मान लेते हैं अगर हमारी दिल्ली एनसीआर है तो वहां का कॉस्ट अलग होगा, मान लेते हैं बिहार पटना है तो उसका कॉस्ट अलग होगा, मान लेते हैं यही अगर आपका लखनऊ हुआ या फिर यही अगर आपका कानपुर हुआ तो वहां का कॉस्ट अलग होगा, बैंगलोर का कॉस्ट सबसे ज्यादा होगा, मुंबई का कॉस्ट सबसे ज्यादा होगा, उस अकॉर्डिंग नेगोशिएट होता है। तो यहां पर जो सैलरी डिसाइड होगी, यहां से आप जॉब करना शुरू कर दोगे। जॉब के लिए बहुत सारे इंटरव्यू क्रैक करो। इंटरव्यू क्रैक करने के लिए सबसे पहले आप चैट जीपीटी का सहारा लो, वहां पर जाओ और वहां से आप इंटरव्यू के क्वेश्चंस निकालो कि मैं एसईओ प्रोफाइल के लिए जा रहा हूं, मुझे इंटरव्यू के क्वेश्चंस दिए जाए, किस टाइप के कॉमन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो प्रिपेयर करके जाओ, अपना नॉलेज को प्रिपेयर करके जाओ, एक वेल प्रेजेंटेशन यू नो देने के लिए अच्छे खासे तैयारी के साथ जाओ, एकदम कहते हैं ना प्रोफेशनल की तरह अच्छा ड्रेस सूट बूट पहन के, not suit boot but at least साफ सुथरे कपड़े, एकदम आयरन करे हुए कपड़े ऐसे पहन के जाओ, एक प्रेजेंटेबल तरीके से आपको अपने इंटरव्यू को जाना है। अब मैं यहाँ पर वो, चलो मैं इंटरव्यू क्रैक करना नहीं सिखा रहा, मैं ये समझा रहा हूं कि आपको जॉब क्यों करनी है। देखो जॉब जब करोगे ना, अगर आप सोचोगे कि मैं इंटर्नशिप करके डायरेक्ट अपना बिजनेस करने जा रहा हूं, मत करो गाइस। आप जॉब इसलिए करो क्योंकि अब आपको अगर जॉब मिल गई, सबसे बड़ा फायदा पता क्या होगा गाइस, यहां पर आप हाई बजट पे काम करोगे, हाई बजटेड प्रोजेक्ट पे काम करोगे, जो कि सबसे ज्यादा आपको सीखने का रियल टाइम पे मौका देगा, क्योंकि यहां पर हाई स्केल बजट जो होते हैं क्लाइंट्स के वो होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने जब digital marketing में जॉब किया था, मैंने पीपीसी पे ढाई तीन चार चार करोड़ रुपए के महीने के एड्स रन किए थे बड़े बड़े कंपनीज के लिए। कंपनीज के नाम अभी नहीं लूंगा, बट उससे क्या हुआ गाइस, जहां पर ढाई तीन करोड़ के मतलब प्रोजेक्ट की बात आती है ना, जब मैं पीपीसी चला रहा था तो वहां पर इतना ज्यादा मुझे लर्निंग का मौका मिलता था, इतने ज्यादा रियल टाइम के जो डेटा बनते थे ना, उससे सबसे ज्यादा वृद्धि हुई थी मेरे नॉलेज की। क्यों? क्योंकि वहां पर इतना कुछ आपके सामने आ जाएगा जितना कि अगर आप मैं सिर्फ दस हजार वाले कैंपेन चलाता या फिर यू नो ज्यादा से ज्यादा एक लाख वाले कैंपेन चलाता, उससे फायदा नहीं होता जितना कि ढाई तीन करोड़ ये वो जॉब में मिलता है। तो इसलिए जॉब करना बहुत जरूरी है। That is number one case. Second case अगर मैं आपको बताऊं कि जॉब में आपको फायदा क्या होता है गाइस, यहां पर होते हैं हाई qualified experienced digital marketer जो कि मैनेजर बन के बैठे हैं। अब आप देखो इनको कितना आता है भाई, उनके पीछे पड़ जाओ, चाटुकारिता कर लो। बहुत लोग कहते हैं मैं मैं चाटुकारिता नहीं कर सकता। अरे करो भाई, सीखना है आपको, प्रमोशन की चिंता नहीं करनी, प्रमोशन छोड़ दो, आपको सीखना है अपने मैनेजर जिसको अगर आपको लगता है कि उसके पास नॉलेज है, या तो मैनेजर या कलीग, किसी के पास भी नॉलेज है भाई, बटरिंग शुरू कर दो। बटरिंग प्रमोशन लेने के लिए नहीं, प्रमोशन से बड़ी चीज लेने के लिए कि उसकी नॉलेज उसको इतना आता है, उससे सीखो, तो थोड़ा सा प्यार से बातें करो, हवा में चढ़ा कर रखो, लेकिन उससे सीखो। ये जो नॉलेज है ना गाइज, ये इसके लिए या आप जैसे लोग ना कई कई हजार लाखों रुपए पे करते हैं इंस्टीट्यूट्स को सिखाने के लिए, बस वहां पर रट्टू टोटा की तरह सिखाया जाता है, यहाँ पर आपको रियल टाइम पे नॉलेज मिलेगा। तो वहां से अपनी सबसे पहले कम्युनिटी बढ़ाओ, अपने कलीग्स के साथ बनाते हुए चलो, अपने मैनेजर को बोलो यार सर ये नहीं आ रहा बता दो सर, पर पीछे पड़े रहो। कभी भी जॉब में जब जा रहे हो ना गाइस, जॉब में यहां पर ये मत सोचना कि आप नाइन टू फाइव वाली जॉब करोगे, बिल्कुल भी नहीं। यहां पर तो आप अट्ठारह बीस घंटे काम करो, क्योंकि यहां पर आप अपने आप को सैलरी के लिए नहीं काम कराओगे। सैलरी तो आ रही है, बहुत अच्छी बात है, एड ऑन है। यहां पर आप सीखोगे, लोड मिल रहा है काम का, लेते रहो लेते रहो, मैं कह रहा हूं लेते रहो। कब तक? एक साल। एक साल में तो आप इतना जबरदस्त सीख जाओगे कि बस इसके बाद अगर आप इस जॉब को छोड़ना भी चाहो ना तो आपके पास कोई टेंशन नहीं, कोई टेंशन नहीं, लेकिन छोड़ना नहीं है। लेकिन एक साल तक, मैं एक साल का फिगर क्यों लेके चल रहा हूं, काफी होता है एक साल, क्योंकि थ्री मंथ्स का इंटर्नशिप हो गया था, उसके बाद एक साल का ऐसा जॉब जहां पर आपको इतने बड़े बड़े स्केल के प्रोजेक्ट्स मिल रहे हैं आपको करने के लिए, बड़े बड़े एसईओ के प्रोजेक्ट्स मिल रहे हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज के मिल रहे हैं, कैसे बैकलिंक्स बनता है, कैसे कंटेंट पे काम करते हैं। सबसे बड़ी बात, कौन से वो प्रीमियम tools हैं जिसपे ये बड़ी बड़ी कंपनीज काम करके अपने आप को रैंक कराती है या फिर अच्छा कन्वर्जन लाती है, वो सीखने को मिला एक साल तक। एक साल तक आपको ये दबा के करना है। अब आते हैं स्टेप सिक्स पे। यहां पर आके आपको ये करना है guys, after one year, one year plus जब हो जाओ तब आपको ये करना है। वन ईयर तक नहीं, वन ईयर के बाद guys now you should start your own freelance work. साफ बता रहा हूं एक साल बाद, क्योंकि एक साल तक तो आपको अपने जॉब में इतना झोंक देना है कि मानो आपकी कंपनी ने आपको बंधुआ मजदूर बना रखा है और आप इंजॉय कर रहे हो, उनका ही काम कर रहे हो, हाई स्केल। क्योंकि जब तक आपकी कंपनी आप पे भरोसा नहीं करेगी वो आपको बड़ा बजट नहीं देती है, आपको हमेशा छोटे मोटे काम देती रहती है। बस ऐसे ही बड़ा बजट पे काम या हाई प्रोफाइल काम तब देती है जब वो आप पे पूरी तरीके से ट्रस्ट करती है, भाई ये बंदा तो अपना ही है, ये तो अपना मान के काम कर रहा है, तभी बड़े प्रोजेक्ट मिलते हैं। तो वो एक साल तक करना है। एक साल तक आप अगर दिखाओगे नहीं भैया मैं तो सिर्फ सैलरी के लिए आया हूं, तो आपको छोटे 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 प्रोजेक्ट पे लगा के रखेंगे। एक साल जब आप बहुत बड़े लेवल पे काम कर चुके हो तब आप फ्रीलांसिंग काम करो। अब आप सिर्फ इसको नाइन टू फाइव दो और बाकी का काम फ्रीलांस पे करना शुरू करो। अब मैंने ये क्यों कहा कि फ्रीलांस पे करना शुरू करो, क्योंकि अब यहां से आपकी सैलरी जो भी आ रही है, मान लेते हैं मैं चालीस हजार ले रहा हूं, सैलरी जॉब से आ रही है, प्लस आप फ्रीलांसिंग का छुटमुट बीस से तीस यहां से कर पा रहे हो। तो गाइज अब आपने क्या किया, आपकी लाइफ में जो फाइनेंस की जो कैलकुलेशन है वो अप स्केल होनी शुरू हो गई। फ्रीलांसिंग वर्क आपको इसलिए भी करना है क्योंकि जॉब आपको लाइफ टाइम थोड़ी ना करनी है। मैं कभी भी किसी को सलाह नहीं दूंगा कि लाइफ टाइम जॉब करो, आना अपने काम पे ही है लाइफ में। तो ये स्टेप सिक्स है कि आपको फ्रीलांसिंग काम स्टार्ट करना है। अब आप बोलोगे फ्रीलांसिंग कहां से मिलेगा? सबसे पहली बात, आपको नेटवर्क बनाना है। नेटवर्क उस कंपनी में जितने भी लोग थे छोड़ छोड़ के जाएंगे, छोड़ छोड़ के जाएंगे, उनसे दोस्ती बनाओ, मैनेजर से दोस्ती बनाओ, सबको बता दो कि मैं डिजिटल मार्केटर हूं, मुझे ये अच्छी तरीके से आता है, अपना प्रोफाइल लिंक्डइन में बनाओ और अच्छी तरीके से एक वेबसाइट बनाओ जो कि आपके नाम से हो, जिसके अंदर आप एक डिजिटल मार्केटर खासकर स्पेसिफिकेशन जो है उस पर पूरा पोथा भर दो अपनी वेबसाइट के अंदर, लिंक्डइन के अंदर, यहाँ से नेटवर्क बनेगा और नेटवर्क से आपको ना रेफरेंस वाले काम आएंगे, दैट इज नंबर वन। इसके अलावा आप जितने भी ये फाइवर है, इस पे आपको स्टार्टिंग पे तो नहीं मिलेगा, फ्रीलांसर है, अपवर्क है, इन पे प्रोफाइल बना लो और लिंक्डइन में फाइवर, अपवर्क, फ्रीलांसिंग वाला लिंक दे दो। अब क्या होगा, लिंक्डइन वाले बंदे जो आपको रेफर के थ्रू काम करेंगे ना, उनको बोलो भैया आप मुझे फाइवर के थ्रू दो, ताकि फाइवर का अकाउंट का जो वेटेज है वो बढ़े। इससे क्या होगा, फिर यहां से आपको वो वाले काम आने शुरू हो जाएंगे जो कि फाइवर के अपने हैं, अपने प्रोजेक्ट जो अपने ऑडियंस से आते हैं, फाइवर, फ्रीलांस, अपवर्क, यहां से मतलब सारे प्रोजेक्ट जो आप नेटवर्क से लोगे ना, आप देखना आपको यहां पर कमीशन देना पड़ेगा। लेकिन क्या हुआ, यहां पर मार्केटिंग के लिए आप क्यों नहीं दोगे, मतलब यहां पर तो आप ऑर्गेनिक अपनी रीच बढ़ा दोगे ना, फिर उसमें तो ज्यादा प्रोजेक्ट आ जाएगा। जब आप देखोगे कि आपका फ्रीलांसिंग से आपका ये 40 के क्रॉस हो गया, मैं तो कह रहा हूं फ्रीलांसिंग से 40 के क्या, double triple four fold four times तक ये क्रॉस हो सकता है। जब लगे आपको ये क्रॉस हो गया गाइस, अपना स्टेप सेवन शुरू कर दो। Now hire your own team. बस गाइस यहां से आपकी लाइफ बन गई किंग साइज। अब आप एक सक्सेसफुल digital marketer बन गए। क्यों यहां पर टीम हायर करना है? क्योंकि अब आपको पता है कि टीम को चलाना कैसे है, टीम आपको बेवकूफ नहीं बनाएगी, सारी नॉलेज आपके पास है। आपको पता है कि एसईओ कैसे होता है, आपको पता है पीपीसी कैसे चलता है, आपको सब कुछ पता है। इसलिए इस स्टेप के अंदर आपको टीम हायर करना है और अपना जॉब छोड़ के अपनी कंपनी को अच्छे तरीके से चलाना शुरू कर देना है, क्योंकि अब आपके पास फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स आ ही जा रहे हैं, फाइवर से, अपवर्क से, फ्रीलांसर से, लिंक्डइन से, हर जगह से आए जा रहे हैं। आपको प्रोजेक्ट्स की कमी नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी। और आपकी टीम आपके पास है जो कि आपके लिए मास प्रोडक्शन करके देगी, आपको अकेले नहीं करना है। और अब आपका रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, सैलरी बांटनी है, कहानी खत्म, चीजें ऑर्गेनिक आ रही है, प्रोजेक्ट ऑर्गेनिक आ रहा है, सैलरी बांटना है, चीजें ऑर्गेनिक आ रही है, सैलरी बांटना है, and your job is done. और इस तरीके से आप एक सक्सेसफुल digital marketer बन जाओगे। सो गाइस, कैसी रही आज की ये कहानी जो कि मैंने आपको इतने विस्तार में अपने एक्सपीरियंस को ब्लेंड करके दिया है कि मैं खुद इस चीज से गुजर चुका हूं और इस तरीके से मैक्सिमम digital marketer करते हैं। तो कैसा लगा आज का आपको ये video, मुझे जरूर बताना क्या आज आपको वैल्यू मिला है। मैंने पूरे सेशन के अंदर फोकस किया सिर्फ आपको सिखाने में, कहीं भी मैंने ये नहीं बताया कि लाइक सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं चाहता था कि आप बिल्कुल फोकस्ड रहो अपने करियर पाथ का ये रोड मैप को जानने में, जो कि मैंने बखूबी निभाया। लास्ट में जाके मुझे पता है बहुत सारे लोग निकल गए। अब अगर मैं सीटीए दे भी रहा हूं ना कि सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, तो बहुत सारे लोग तो है नहीं इस video पर, मुझे पता है, अच्छे तरीके से पता है। लेकिन अगर आप हो तो एटलीस्ट आप तो लॉयल व्यूअर हो जिसको मैंने एटलीस्ट कुछ वैल्यू दी है। तो गाइस शेयर करना मत भूलना इस video को, ताकि इससे थोड़ा मुझे बेनिफिट हो और मोटिवेशन भी हो, और ऐसे वीडियोस में आप लोगों के लिए निस्वार्थ होकर लाता रहूं। बाकी मिलते हैं मेरे नेक्स्ट video में, बहुत जबरदस्त video आने वाली है, back to back digital marketing के courses, एसईओ, एसएमओ, इन सबके बैक टू बैक courses आने वाले हैं मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से। तो बने रहना इस चैनल पे, मिलते हैं मेरे आगे वाले video. तब तक के लिए guys have a nice day, bye, see you.